पेपर से मिलेगा, देखे हमारा पहला क्यूस्टन है students, 625, अनुपात 25, समानुपात 225, अनुपात वट, तो देखे यहां 625 जो है वो 25 का square है, वर्ग है, तो यहां 225 किस का वर्ग है, 15 का, तो यहां पर C हमें हमारा answer पर आपत होता है students, उसके बाद में अगला क्यूस्टन ह यहां B, तो यहां M है, तो यहां N हो जाएगा, देखे N, N सभी में दिया है, यह देखे Z, यह Y, यह उल्टा हुआ है, इसमें उल्टा हुआ है, इसमें आगे बढ़ा है इस तरफ, लेकिन इसमें बढ़ा है इस तरफ, तो Y, Z, तो V से पहले क्या होता है, U, तो देखे यहा और यह देखे BC तो NO तो यह देखे NO यानि एक पर इधर बढ़ा फिर इधर बढ़ा फिर आगे बढ़ा तो देखे क्या आया NUO तो यहाँ पर NUO हमें A आंसर जो है प्राप्त होता है students आगे देखे नमबर 3 में हा अनुपात नहीं समानुपात जीवित अनुपात वट तो हा प्राप्त में उसे चुनिये जो अन्य विकल्पों से भिन है तो देखे 13 31 यहां क्या किया है 13 को उल्टा कर दिया यहां 45 को उल्टा कर दिया चार आगे 5 पीछे यह देखे और 5 को आगे कर दिया 4 को पीछे इसी तरह 16 का 61 बना दिया लेकिन यह ऐसा नहीं हुआ तो यही इस A, E, I, O, U तो यह बिल्कुल अलग है स्टूडेंट्स कुष्टन नम्र छे में देखे लकडी कार्क काग पत्थर कागज तो देखे स्टूडेंट्स पत्थर को छोड़कर सभी लकडी कार्क कागज सभी पेड से बनने वाली चीज़ें हैं पेड से समंदित हैं लेकिन पत् उसके अनुसार करम में रखें तो यह हमें देखने है कि कौन सा एक नमबर पे आएगा कौन सा दो पे आएगा कौन सा तीन पे आएगा तो हम यह देखते हैं सबसे पहले देखे स्टूडेंट्स पी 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 सभी में है तो इससे नहीं पता चलता कि कौन सा किसका नमबर एक पहले है, अब देखे students, आर, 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 यहां भी नहीं पता चलता, तो सब भी पराबर है, तरीखे e, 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 इसमें बिए इ एल ल पहले होता है इन मेंसे पहले नомंबर का होगा अब यह देखिए ल अल पहले आता है तो इन दोनों का नमबर है रेस में आगे यह है अब देखो यू आई तो I पहले है तो I पहले है तो एक नंबर हमने इसे दे दिया English Dictionary में एक नंबर पे इन सब में से चार होगा लेकिन ये इनके साथ जब completion दोनों का हुआ तो ये हार गया पीछे रह गया तो ये U तो ये दो नंबर पे आ जाएगा देखे students अब तीन नंबर में competition इन तीनों के बीच में है तीन नंबर पे कौन सा आएगा तो देखे ये तक बराबर है एम एम तक बराबर है फिर देखो ओ आई हाई लेकिन आई में competition हो गया आई पहले होता है आई में competition यहां तक तो बराबर है लेकिन पहले कौन है फिर ये देखे सी तो इसका मतलब 3 नंबर पे यह आ जाएगा 3 नंबर पे देखिए और इन दोनों में competition था यह हार गया तो यह 4 नंबर पे आ गया यह देखिए 4 नंबर पे तो 5 नंबर पे कोन गया अपने आप 5 नंबर पे यह पहुँच गया देखिए students, तो अब हम इसको नीचे देख सकते हैं, अब देखिए, नीचे हम देखते हैं, तो एक नंबर पे आया चार, उत्तर में देखिए, एक नंबर पे चार इन दोनों में है, दो नंबर पे दो, तो दो भी इन दोनों में है, देखिए, तीन नमबर पे तीन तो ये इसमें ही है देखे स्टूडेंट्स तीन नमबर पे तीन इसी में है तो इसमें सी हमारा अंसर जो है हमें प्राप्त होता है तो इस तरह से स्टूडेंट्स ये अरेंज करने होते हैं अगला question ने students दिये गए विकल्पों में से कौन सा निमलिखित सब्दों का सार्थक आरोही करम दरसाता है तो देखे students सार्थक आरोही करम यहाँ पर देखे सबसे पहले Q8 में देखे students, सबसे पहले नवजात, सीसू से पहले नवजात अवस्ता होती है, बच्चा पैदा होता है, फिर उसके बाद में सीसू, तो तीन के बाद एक, तो देखे students, तीन एक यहाँ पर है, पहले नवजात, फिर सीसू, फिर वो बालक, देखे बालक फिर चार, बालक, और फिर prod 5 तो एक number ही हमारा इसमें आंसर आ गया पहले नवजात होता है फिर वो सीसू बनता है फिर वो बालक बनता है फिर युवा बनता है फिर prod बनता है तो एक number पे यहाँ पर हमारा सार्थक आरोही करम हमें मिलता है students स्टूडेंट्स हमारा पर्सनल नमबर नो है दी गई अक्सर स्रंखला के खाली स्थान पर करम से रखने पर निमलिक्त में से कों सा अक्सर समू उसे पूरा करेगा यानि फिलिंदा बलेंक्स खाली स्थान बरने हैं देखे, students, इन अक्सरों को हम इन फिलिंडा बलेंक्स में रखते हैं, खालिस्थान में रखते हैं, और कोई tuning बन जाती है, तो ये समझ लीजिए, ये वही उसका answer है, यहां पर A रखते हैं, A, A, फिर देखे, A, A, B, C, A, A, फिर यहां B रखते हैं, B, C, A, A, फिर यहां C, C, तो ये complete नहीं हुआ, students, यहां तक तो कुछ बन रहा था, लेकिन complete नहीं हुआ, तो B में चलते हैं, B को रखके देखते हैं, A, A, देखे, A, A, B, C, A, A, तो ये तो बन गया, A, A, B, C, A, A, अब उसके बाद में B रखते हैं, B, C, A, A, देखे, B यहां रखते हैं, तो B, C, A, इसका मतलब B हमारा answer आएगा, A हम यहां रखके देखे, फिर B यहां रखते हैं, फिर B यहां रखते हैं, फिर C यहां रखते हैं, बोल के देखते हैं, A, A, B, C, A, A, B, C, A, A, B, C, तो देखे बी यहां पर हमें अपना आंसर प्राप्त होता है students, हमारा अगला question है students, दिये हुए विकल्पों में से उस सब्द को चुनिये, जो दिये गए सब्द के अक्सरों का परियोग करके नहीं बनाया जा सकता, तो देखे students हम अपने question में जाते हैं, तो यहां दिया है laughter word, देखे students, laughter, laughter word जो है इस से कौन सा सब्द नहीं बनाया जा सकता, तो यहां देखे GATE, GATE इसमें है, और rate आर भी है, तो AT तो पहले ही है, ATE यह भी है, H भी इसमें है, यहां देखे G R U N T, तो देखे N कहां है, N तो नहीं है, तो यहीं एक ऐसा सब्द है, जो नहीं बनाया ज आ सकता, laughter सब्द के alphabets से, students, question number 11 में देखे, यदि prohibition को एक कुट भासा में ये लिखा जाए, तो उस कुट भासा में इन ही बीशन को किस परकार लिखा जाएगा, तो students, इनी सब्दों के code ये लगातार इसमें दिये हुए है, क्यों, क्योंकि यहां पर और कोई बन ही नही सकता, क्योंकि जब एक बार कोड देकर दूसरा पूछा जाए, तो संबह होता है, वो उसी में से होता है, तो देखे, students, यहां P, R, अब यहां देखे, P को 6 लिखा है, R को 8, O को 0, तो हम इस तरह ढूंड सकते है, students, इसी के नीचे ये अकसर लिखकर हम इसे ढूंड सकते है, देखे, 6, 8, 0, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 4, 2, 0, 5, अब देखे, 3 का 4, I का 2, 0, 5, तो हम ढूंड सकते हैं, देखे, students, यहां पर 2 का starting में हम देखते हैं, तो 2 का कोड क्या है, देखे, students, I का कोड क्या है, 2, देखे, सभी में है, फिर N का कोड क्या है, N का कोड देखे, पीछे से 5 है, तो वो भी सभी में है, फिर उसके बाद में, H, तो H का कोड क्या है, देखे, 3, तो 3 इसमें है, और इसमें है, यह हमारी लाइन से चला गया, 3 आई का कोड देखते हैं दो तो आई का कोड दो इसमें भी नहीं है जबकि आई का कोड दो इस इन दोनों में है अब देखिए स्टूडेंस इन दोनों में भिन क्या है वो डूंड लीजिए क्योंकि आंसर तो इन दोनों में है जब इन दोनों में हमारा आंसर है तो इसमें भि तो यहां पर D हमें हमारा आंसर मिलता है students, students question number 12 है देखे, चिन्नों या संख्याओं के किस अदल बदल से निमिन समीकरन सही हो जाएगा, तो देखे students यहां चिन्न दिये गए हैं, कहता है, ए में कहता है 2 और 3 को बदल दे, तो 2 की जगह 3, 3 की जगह 2, चलो करके देखते हैं, तो 2 की जगह 3 कर देते हैं, तो यह 10 हो जाता है, देखे, 10, और 3 की जगह 2 कर देते हैं, तो देखे 10 दुनी 20, और फिर आगे 4 गुना, तो यह तो नहीं बना, तो A option तो गया, 20 बराबर भी तो आना चाहिए students, अब B में जाते हैं तो गुना और माइनस, यानि गुना की जग जाएंगे, तो यहाँ तो कुछ भी नहीं होगा, तो B नंबर भी गलत है, 7 तथा 3, यानि 7 की जगह 3 कर देते हैं, और 3 की जगह 7, तो 3 और 2, 5 हो जाएंगे, 5, 7, 35 और 35 चोका, यह तो बहुत बढ़ जाएंगे, बहुत जादा हो जाएंगे, तो यह भी गलत है, अब जमा और गुना को बदलते हैं, जमा की जगह गुना करते हैं, और गुना की जगह जमा कर देते हैं, यह दोनों जमा हो जाएंगे, यह गुना हो जाएंगे, 7, 2, 14, 14, 14, 3, 17, 17, 14, 21, जुड़ गए हैं, जमा हो गए, 21 में से एक गया 20, तो आंसर तो हमें पहले ही पता था, 3 तो क करनाली के आधार पर हल किये गए हैं इसी आधार पर हल ने किये गए समीकन का उत्तर ग्यात कीजिए साथ आठ तीन तो क्या किया गया है रिजनिंग है ये स्टूरेंट्स इसमें गुना नहीं की गई है ये रिजनिंग है इसमें पता नहीं ये कुछ भी कर सकते हैं तो यहां देखे, साथ को बीच में रख दिया, यह देखे, और आठ को आगे कर दिया, और तीन को पीछे, यह देखे, यह देखे, यह देखे, पांच को बीच में कर दिया, और नो को आगे, और चार को पीछे कर दिया, तो आप भी ऐसे ही कर दिजिए, दो को बीच में रख दिजिए, साथ को आगे और पांच को पीछे रख दीजिए साथ सो पत्चीस आपको आंसर प्राप्त होगा ये हमारा आंसर है students students हमारा question number 14 है दिये गए समीकन को संतोलित करने तथा स्टार चिन्हों को परति स्थापित करने के लिए गणितिये चिन्हों का सही करम समों चुनिए तो students बदल बदल कर देखना पड़ेगा देखे भाग जमा बराबर गुना तो देखे भाग जमा बराबर और यहां गुना तो करके देख लीजिए बारातिया 36 तो ये भी 36 बनने चाहिए देखे students यानि ये भाग है तो 6 भाग 1 बटा 15 ऐसे हो जाएगा 3 दूनी 6 और 3 पंजे 15 तो ये तो नहीं बनता देखे क्यों क्योंकि 36 बनना चाहिए 36 ये बनेगा नहीं तो ये तो बराबर नहीं हुआ अब students बी को रखे देखते हैं जमा भाग गुना बराबर इसका मतलब यहां बराबर 12 होना चाहिए इसको हम खोलते हैं तो students देखे यहां भाग में रकम पलड जाती है यह देखे रकम कैसे पलड जाती है देखे students पहले कहता है 6 जमा 15 भाग 10 गुना 3 बराबर 12 तो यहां कैसे रकम पलते हैं देखे students इसको खोलेंगे हम पहले तो यह हो जाएगा 6 जमा 15 गुना 10 बटा 1 तो एक बटा 10 हो जाएगा यह और फिर गुना 3 करने के बाद 12 आना चाहिए अब देखे यहां 3 आ जाता है और यहां 2 आ जाता है तो इसको हम कारते हैं यह यह यहां पर 12 बनता ही नहीं है किसी भी हालत में आप देखेंगे तो 12 बनने का सवाल ही नहीं है तो यहां B भी हमारा option जो है वो नहीं बनेगा अब देखें students हम option C में आते हैं option C को हम इसमें भरते हैं पहले लिख लेते हैं students जैके 6 15 10 3 और 12 और तीन नमबर को इसमें लगा देते हैं गुना भाग जमा और बराबर तो देखें अब इसको हम खोलेंगे तो पहले भाग तो खुलेगा और भाग खुलेगा तो देखें 6 गुना 15 और भाग की जगे गुना हो जाएगा और गुना जब भाग की बनती है, तो अगली रकम पलर जाती है, यह दस बटा यह एक होता है, तो यह एक बटा, दस, जमा तीन, बराबर बारा, तो इसको हल करते हैं, देखिए students, यहाँ पर यह कट रहा है, पांस तीए पंदरा, और पांच दूनी दस, देखिए, यह क्या हो सही आंसर है, students, students, अगला question है, निर्देश, पर्सन, दिये गए विकल्पों में लुप्त संख्या ग्यात कीजिए, तो students, यहाँ दिया है, दस, या 85, या 8, और इस तरफ दिये हैं, 7 और 8, तो 10, आठे, 10 गुना 8, इधर अगर देखते हैं, 10, अठे, 80, 5 यहां बढ़ाये हुए हैं, 7, 7, 49, यहां पर 7 नहीं बढ़ाये हुए, ओ, 7, 7, 49, यहां पर भी 5 बढ़ाये हुए, 49, 54, दस, अठे, 80, 5 पलस, इसका मतलब इन दोनों की गुना, और फिर पलस 5, 85, इन दोनों की गुना, और पांच पलस, इन दोनों की गुना, आठ, निम, 72 और पांच, 77, तो भी इसमें हमें, हमारा आंसर प्राप्त होता है, स्टूडेंस, हमारा अगला कुस्टने स्टूडेंस, मैं 15 मीटर उत्तर की ओर गया, तो यहां बना लेते हैं, मैं 15 मीटर उत्तर की ओर गया, यह देखें, उत्तर, उत्तर दिशा उपर की तरफ होती है, फिर पस्टिम की ओर मुड़ कर 10 मीटर गया, तो यह पूरब होता है, और यह पस्टिम होता है, तो फिर पस्टिम की ओर मुड़ कर 10 मीटर गया, और यह निशान लगा लेते हैं, पस्टिम की ओर इधर जा रहा है, फिर मैं दक्सिन की ओर मुड़ा, और 5 मीटर चला, फिर द इसको थोड़ा सा ओर बढ़ा देते हैं, पंदरा हो जाएगा, 5 मेटर चला, और फिर पूरब की ओर मुद्ग कर 10 मीटर चला, अब देखें, पूरब की ओर मुद्ग कर 10 मीटर चला, यह देखे, इधर, इधर बराबर 10 है, तो इधर पहुंच गया, यह देखिए, इधर इसी रेखा पर पहुँच गया, मैं आरंबिक स्थान से किस दिशा की और हूँ, जो आरंबिक स्थान था, वो क्या था, आरंबिक स्थान से किस दिशा की और हूँ, तो आरंबिक स्थान से वो कहा है, देखिए, उत्तर की और ही तो है, देखिए, अगर मुह किस दिशा की और है वो एक अलग बात है लेकिन यहां देखिए यहां वो उत्तर दिशा की और है तो C इसमें हमें हमारा आंसर प्रापत होता है स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स हमारा अगला क्युस्टन है देखिए छे मित्र A, B, C, D, E और F पूरब की और मुख करके एक पंक्ती में बैठे हैं C बीच में है A और E के B, E के निकट्तम दाएं लेकिन D के बाईं और है F के दाएं छोर पर नहीं है A के बाईं और कौन है तो स्टूडेंट्स कहता है पूरब की और मुख करके बैठे हैं लेकिन अंत में पूछता है A के बाईं और कोन है तो यहां डारिक्शन का दिसाओं का कोई भी अर्थ नहीं है आप अपनी स्वीधा के अनुसार किस्टन को बना सकते हैं कि A, B, C, D, E उत्तर की और पूरब की और मुख करके बैठे हैं एक पंक्ती में बैठे हैं C बीच में है A और E के देखिए लेकिन साथ में ये भी तो याद रखेंगे के C बीच में है E और A के देखिए बात तो A की है के C बीच में है A और E के या E या A A की बात है तो हमें C को बीच में रखना है लेकिन ये भी याद रहे कि हमें दोनों तरह से आरेंज करने पर हमें question का answer आसानी से मिल जाएगा B E के निकटम दाएं लेकिन D के बाईं और है तो देखे B E के निकटम दाएं B जो है E के निकटम दाएं तो अब अगर हम E के निकटम दाएं B को यहां लगाते हैं B जो है बाईं हो गया E के बाईं हो गया लेकिन अगर यहाँ पर हम B को लगाते हैं, तो देखे, उपर statement में क्या कहता, B, E के निकर्तम दाएं, तो देखे, E के निकर्तम दाएं B इसमें बनता है, लेकिन D के बाइयोर है, और D के बाइयोर है, कौन, B, देखे, कहता है, B, E के निकर्तम दाएं, और D के बाइयोर है, त में तो नहीं बनता और आगे कहता है F दाइं छोर पर नहीं है तो देखिए दाइं छोर तो यह होता है और F इस छोर पे है नहीं तो किस छोर पे है इस छोर पे है तो देखिए students यह arrange हो गए है F A C E B D अब चाहे इनको ऐसे खड़े करके आप पूरब की तरफ कर दें उससे क्योंकि उत्तर में पूछा हुआ है A K Nिकतम A K B A Y O R कौन है तो अब हम यह देखेंगे के A K B A Y O R कोन है यहां देखिए A K B A Y O R तो A का यह तो इस तरफ तो दाया होता है और इस तरफ बाया होता है तो F A K B A Y O R F है तो students देखिए D answer हमें यहां पर हमें प्राप्त होता है students question number 18 में देखिए यदि K E D G Y को एक कुट भासा में E K D Y G लिखा जाए तो उस कुट भासा में light L I G S T को किस परकार लिखा जाएगा तो देखिए students इसमें K E को E K किया गया है तो हम L I को I L कर देखिए students और फिर D G Y को D D Y G लिखा गया है यानि Y को उठा कर बीच में रख दिया गया है तो G H T को हम G T H कर देखिए students यहां पर हम इसको G T H करते हैं तो G T H हमें option number C में जो है हमें प्राप्त होता है students option number C में अगला question number 19 students देखिए कितने गरामीन लोग सिक्सित हैं तो देखिए यहां तिर्भुज जो है वो सिक्सित को दरसाती है और यह सरकल जो है यह वृत जो है नोकरी पेशावर्क के लोगों को दरसाता है जबकि दूसर जो है यह गरामीनों को दरसाता है तो देखिए यह students जो गरामीन तिर्भुज के अंदर गए है वो सिक्सित है पक्के सिक्सित है और यहां कहता है कितने गरामीन लोग सिक्सित है चाहे वो नोकरी पेशा वाले भी क्यों नहीं हो तो इसलिए यह 22 गरामीन है और सिक्सित है और यह 6 गरामीन भी है और सिक्सित है तो 22 और 28 हमारा यह लेकिन अगर वो कहता कि ऐसे ग्रामीन कितने हैं, जो केवल सिक्षित हैं, नोकरी पेसा नहीं, तो वो 22 होता, ये स्टूडेंट्स हमें याद रखना चाहिए, अगला हमारा क्यूशन है स्टूडेंट्स कौन सी उत्तर अकरती परसन अकरती के पैटरन को पूरा करेगी, तो प कैसे सीधी एक रेखा होगी, तो देखिए स्टूडेंट्स, यहां अगर हम नीचे देखते हैं, तो इन दो में तो हमारा आंसर ही नहीं, क्योंकि यहां पर ये डंडा बिलकुल नहीं है, और फिर यहां देखते हैं, तो यहां पर देखिए, यहां सीधा डंडा है, और यहा तर आकर्ती को चुनिए, जिसमें परसन आकर्ती नहीत है, यानि students इसको अच्छी तरह से देखिए, यह आकर्ती किसमें सेम बनती है, तो students यहां तो clear ही दिखाए दे रहा है, यह बिल्कुल नहीं बनती, और यहां भी नहीं बनती, क्योंकि यह अगर नीचे की तरफ हम उसको उल्टा भी कर दे तो भी नहीं बनती, और यहां भी सवाल पैदा नहीं है, सिरफ इसी में निकलती है, कैसे यह देखिए, यह देखिए, यह सीधा और यह, यह देखिए, clear है, इसके अंदर यह वाला इसमें बनता है, अब इसके साथ यह टेडी रेखा और यह, तो D, answer सही है, students, D, हमें answer मिलता है, question number 22 में देखिए, students, नीचे परसन आकरती में दिखाए अनुसार, कागज को मोडने, काटने, तथा खोलने के बाद वहे, उत्तर आकरती जैसा दिखाई देगा, यह परसन आकरती है, students, देखिए, यह एक circle है, एक इसको page मान लेजिए, गोल क बाटा हुआ, इसके बीचों बीच, इसको इस तरह से fold कर दिया गया है, देखिए, अब यह आधा हो गया है, यह देखिए, इसमें दिखा दिया, यह आधा हो गया है, इस तरफ का फोल्ड कर दिया गया है, उपर की तरफ, इस तरह से, तो यह आधा हो गया है, अब इसको इ पूरे पेज को खोल लेंगे गोल सरकल को तो वो ऐसे बन जाएगा देखे ये तीन बिंदिया यहां भी होंगी ये तीन बिंदिया यहां भी होंगी और यही तीन बिंदिया यहां भी होंगी तो तीन दुनी छे तिन तिन तिया नो और तिन चुके बारा तो बारा बिंदि इस इसके अंदर 3 और 3 छे, 3 तिया 9 और 3 जोके 12, तो 12 बिंदी केवल इसमें है, यहां तो एक बिंदी वैसे भी खाली है और इसमें तो मरने का मतलब भी नहीं है, तो हमारा answer D इसमें बिलकुल correct है students. Students, question number 23 को देखे, उत्तर आकर्तियों में से कौन सी आकर्ती, person आकर्ती का सही परतिविम्ब होगी, जबकि दरपन AB रेखा पर रखा हो, तो students, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, English alphabet यहां पर दे गई है, मैं आपको बताता हूँ के L, हम लिखते है L, और L को बीच ओ बीच काटिए, अगर ये दोनों तरफ एक जैसा है, एक balance है, दोनों तरफ एक जैसा है, तो ये उल्टा सीधा एक जैसा दिखाई देगा लेकिन L एक जैसा नहीं है, तो ये उल्टा दिखाई देगा, R को देखे बीच ओ बीच कारते हैं, तो ये इधर से कुछ है, इधर से कुछ है, तो ये उल्टा दिखाई देगा, A को देखे, A को अगर हम A को बीच ओ बीच कारते हैं, देखे, तो A इधर भी समान है, इधर उल्टा सीधा एक समान दिखाई देगा तो इसी तरह R जो है वो उल्टा दिखाई देगा उपर की तरफ तो देखिए यहीं पर हमारा आंसर आजाता है D और E को देखते हैं तो E बराबर कारते हैं उपर से B24 तो उल्टा सीधा उल्टा दिखाई देगा A सीधा दिखाई देगा देखे A इसमें दिया गया ये सीधा है और D उल्टा है क्योंकि D को भी बीचो बीच आप काटते हैं तो D को बीचो बीच काटने पर आधा कुछ और आधा कुछ है लेकिन यहां पर देखे students यहां R नीचे दिखाया गया है क्या हम सी से आगे खड़े होते हैं तो हमें उपर पैर दिखाई देते हैं अरे सामने तो मोही दिखाई देगा तो यह तो होने का सवाल ही नहीं है हमारा आंसर जो है बिलकुल किलियर इसमें D हमें पराप्त होता है students students किस्टर नमर 24 को देखिए निमिलिकित में से कौन सी आकरती दिन वर्स और महीनों के बीच संबन्द को भली भांती दरसाती है तो students यहां पर काल यानि समय के बारे में बताया गया है दिन वर्स और महीने students देखिए अगर हमें कोई कहता है कि इंडिया तो यह इंडिया है भारत है और फिर कहता है बिहार और बिहार तो यहां पर यह बिहार हो गया क्योंकि वो इंडिया में आता है और फिर कहता है समस्ति पूर, तो समस्ति पूर इसका एक जिला है तो देखी यह diagram इसमें बनता है जो डी में दिखाया गया है, इसी तरह से देखे students वर्स जादा होता है, बड़ा होता है, फिर उसके अंदर कहता है महीने, तो देखे महीने उसके अंदर आ गए और महीनों के अंदर दिन आ गए तो देखिए स्टुडेंट्स इस तरह से हमारा बी आंसर इसमें तयार होता है क्युस्चन नमबर 25 में देखिए एक सब्द केवल एक संख्या समू दवारा दर्साया गया है जैसा कि विकल्पों में से किसी एक में दिया गया है विकल्पों में दिये गए संख्या समू अक्सरों के दो वर्गों दवारा दर्साये गए है जैसा कि नीचे दिये गए दो मैट्रिक्स में है मैट्रिक्स एक के सतंभों और पंग्तियों की संख्या 0 से 3 दी गई है प्रक्सर को पहले उसकी पंक्ति और बाद में सतंब संख्या दवारा दर्शाया जा सकता है। उद्धारन के लिए A को 00, 33, 21 आदी दवारा दर्शाया जा सकता है। तथा M को 22, 23, 13 आदी दवारा दर्साया जा सकता है, दिये गए सब्द मील के लिए संख्या समूँ पहचानिये, मील, M-E-A-L, मील, तो स्टूडेंस देखिए मैं आपको सतंभ में, यानि मैट्रिक्स नंबर 1 और 2 में ये सबी अच्छी तरह से समझाऊंगा, स्टूडेंस मैट्रिक्स में आते हैं, देखिए मैट्रिक्स में कोड क्या होता है, मैट्रिक्स में हमें कोड ढूना है, M-E-A-L, मील का कोड ढूना है, देखिए स्टूडेंस ये सतंभ संख्या होती है, और ये पंक्ती संख्या होती है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले M का कोड हम देखते है, M का 0, 1, देखिए ये पंक्ती संख्या और ये सतंभ संख्या होती है, तो M का 0, 1, तो 0, 1 हमें D के 1 में मिलता है, अब हम उपर देखते हैं M का 1, और इधर 3, 13, तो 13 हम देखते हैं नीचे स्टूडेंस, 13 हमें option A में मिलता है, उसके बाद में M का हम देखते हैं students, 2, इधर 2 है और इधर 2 है, यानि 22, तो 22 देखिए हमें option B में मिलता है, फिर उसके बाद में हम देखते हैं M का 3 और 0, 30, तो 30 देखिए students, 30 हमें option C में मिलता है, तो students, चारों code M के हमें चारों option में मिल चुके हैं अब students हमें code ढूनना है E का E का code हमें find out करना है M का हम find out कर चुके हैं तो E का कहा है, देखे students E का 4, इधर 4 है, पंक्ती में और सतम में 4, 44 तो देखे students, 44 यहां पर है फिर E का हम ढूनते हैं, देखे students इधर 5 है और इधर 6 है 56 तो देखे students 56 C में है फिर उसके बाद में हम E का ढूंडते हैं 6 और इधर है 5 65 तो 65 देखे students D में है फिर उसके बाद में E का हम ढूंडते हैं 7 और इधर 7 तो 77 देखे students 77 इसमें नहीं मिला तो ये हमारे पंक्ती से बाहर हो गया तीन option हमारे पास बाकी बचे हैं तो students देखिए अब हमें code ढूनना है A का A का code देखिए पंक्ती में 0, 0 तो 0, 0 नीचे देखते हैं 0, 0 किसी में नहीं है फिर हम जाते हैं A के दूसरे code पर 1 और 2, यानि 12 सतम में 2 और पंक्ती में 1, 12 तो 12 देखते हैं नीचे students देखिए 12 देखिए students 12 हमें D option में प्राप्त होता है फिर उसके बाद में हम जाकर देखते हैं A का code 2, 1, 21 21 हमें मिलता है तो 21 हम देखते हैं तो students 21 हमें C option में प्राप्त होता है फिर उसके बाद में A का code देखते हैं students एका कोड तीन और तीन तेतिस तो तेतिस एका कोड हमें कहीं भी प्राप्त नहीं होता students इसलिए हमारा option number A भी हमारी लाइन से भार हो जाता है हमारे पास दो option बसते हैं students अब हमें कोड ढूणना है L का देखे students और L का कोड नीचे है तो देखे L का कोड पहले हम देखते हैं 4 और इधर 6 46 तो देखे students 46 कोड जो है यहां ये तो कटी चुके हैं 46 कोड दोनों में से किसी में नहीं है फिर हम L का कोड देखते हैं students 5 और 4 54 तो 54 देखे इन दोनों option में किसी में नहीं है फिर हम L का कोड देखते हैं students 6 और 7 66 तो देखे students 66 हमें यहां पर प्राप्त होता है फिर उसके बाद हम L का कोड देखते हैं 7 और 5 75 तो देखे students 75 और किसी में भी नहीं है ये भी कट चुका है इसका मतलब हमारा option C हमें बिलकुल correct कोड जो है इसमें प्राप्त होता है तो students इस परकार से आपने हमारे इस MTS test paper के topic को देखा मुझे पूरी आसा है कि आपको हमारा ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा मुझे पूरी आसा है आने वाले आपके इस exam में ये paper आपके लिए अत्यन्त उप्योगी साबित होगा Students अगर आपको हमारा ये topic पसंद आया है तो आप हमारे वीडियो को share और like करना ने भूले और हमारे चैनल को subscribe अवस्य करें धन्यवाद, see you in the next video